Hi class 10th, आगे आप लोग कैसे हो यार? Let me know in the comment section. आज के इस वीडियो में हम क्लास 10th की the first flight English का जो बुक है उससे chapter number 7 glimpses of India पढ़ने वाले हैं। हमने इस चैप्टर से ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट अपलोड कर रखा है, अ बेकर फ्रॉम गोवा। हमने उस चैप्टर में गोवा के बेकर्स के बारे में बात करी थी और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपने बहुत कुछ मिस किया है। ऊपर फटाफट लिंक आ रही होगी, लिंक पर क्लिक करो, वीडियो को जरूर जाकर देखो। हम स्टार्ट करेंगे Part-2 और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे भारत के जन्नत यानी Coorg के बारे में। आपने नाम नहीं सुना होगा लेकिन बड़ी प्यारी जगह है, तो आइए साथ में घूमते हैं कर्नाटक का ये छोटा सा जिला Coorg. ठीक है, Coorg is coffee country famous for its rain forest and spices. Coorg एक बहुत ही छोटा सा जिला है कर्नाटक में, यहां पर कॉफी बहुत उगाई जाती है, कॉफी के लिए फेमस है। Through out the India coffee यही Coorg से जाती है, Coorg से ले जाया जाता है। ये जो Coorg है ये अपने रेन फॉरेस्ट के लिए भी काफी फेमस है। यहाँ पर जो जंगल पाए जाते हैं ना, उनको पूरे साल बारिश चाहिए होती है, तो Coorg एक ऐसी जगह है जहां पर 12 महीने थोड़ी बहुत बारिश होती रहती है, तो इसलिए यहाँ पर रेन फॉरेस्ट जंगल पाए जाते हैं। रेन फॉरेस्ट जंगलों को लगभग 18 डिग्री सेल्सियस का एवरेज टेम्परेचर चाहिए, जिसके लिए Coorg बहुत परफेक्ट जगह है। Coorg में ना ज्यादा ठंडी ना ज्यादा गर्मी, 18 डिग्री सेल्सियस या 20 डिग्री सेल्सियस के लगभग एवरेज वहां पर टेम्परेचर होता है। Coorg हमारा मसालों के लिए भी काफी फेमस है, तो हम इस चैप्टर में कॉफी, रेन फॉरेस्ट और मसालों के लिए ये जो Coorg फेमस है इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. कहा जा रहा है पहले लोकेशन क्या है इसका, ये जो Coorg है ये कहां पड़ेगा आपके इंडिया में? Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore. आप मैप देख पा रहे होगे, मैसूर और मैंगलोर के बीच में एक हरा भरा सा जिला तुम्हें दिख रहा है, एक हरा भरा सा जगह दिख रहा है। जी हाँ, वही Coorg है। ये जो जगह है ये बिल्कुल जन्नत सी है, बहुत ही प्यारी सी जगह है और इसको देखकर ऐसा लगता है कि भाई इसको हवाओं ने, ड्रिफ्टेड फ्रॉम का मतलब हवाएं इसे जन्नत से, स्वर्ग से उड़ा कर ले आई हैं और धरती पर इन्होंने रख दिया है। ये बहुत प्यारी जगह है, मतलब बहुत ही ज्यादा प्यारी जगह है। इस जगह पर जाने के बाद ऐसा लगता है कि सीधा जन्नत से ये जगह उठाकर धरती पर रख दिया गया हो। This land of rolling hills is inhabited by a proud race of martial men, beautiful women and wild cultures. अब ये जो जगह है Coorg, यहाँ पर रोलिंग हिल्स पाए जाते हैं, मतलब पहाड़ यहाँ के काफी छोटे छोटे होते हैं और इनका जो स्लोप होता है, इनकी जो चढ़ान होती है ना, वो काफी जेंटल होती है, खड़ी चढ़ान नहीं होती है। तो यहाँ के पहाड़ भी काफी छोटे छोटे होते हैं। आप पिक्चर देख पा रहे हो, कुछ ऐसे ही पहाड़ को हम रोलिंग हिल्स कहते हैं। तो Coorg में आपको छोटे छोटे पहाड़ देखने को मिलेंगे और यहाँ के जो लोग हैं बहुत ही स्वाभिमानी लोग होते हैं, बहुत ही प्राउड रेस होते हैं। प्राउड रेस का मतलब बहुत ही स्वाभिमानी लोग होते हैं, क्योंकि ये मार्शल आर्ट जानते हैं, ये जूडो, कराटे इन सब में काफी निपुण होते हैं, बिल्कुल योद्धाओं के जैसे। जैसे पुराने जमाने में राजा महाराजा होते थे ना, तलवारबाजी सीखते थे, उनको सब कुछ आता था, बिल्कुल ऐसे ही Coorg के लोग भी मार्शल मैन होते हैं। इनको जूडो, कराटे इन सब बहुत तगड़ा आता है। यहाँ की औरतें काफी सुंदर होती हैं, क्या बात है। और यहाँ के जो जंगली जानवर होते हैं वो भी बहुत खतरनाक होते हैं, जैसे लेपर्ड यहाँ पर पाया जाता है, पाइथन यानी अजगर पाया जाता है, यहाँ पर आपको हाइना जंगली कुत्ते देखने को मिल जाएंगे, क्रोकोडाइल देखने को मिल जाएगा, एलिफेंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे जंगली जानवर का पूरा एक कलेक्शन मिल जाएगा आपको Coorg में देखने के लिए, ठीक है। Coorg और कोडागू, Coorg हम कहते हैं या तुम कोडागू भी कह सकते हो, the smallest district of Karnataka. Karnataka south का एक राज्य है, एक स्टेट है, और उसका छोटा सा जिला है हमारा Coorg. Is home to evergreen forest, spices and coffee plantation. यहाँ पर किस तरीके की खेती होती है? यहाँ पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, मतलब ऐसे जंगल पाए जाते हैं जिनको साल भर बारिश चाहिए होती है। तो Coorg वो बहुत ही परफेक्ट जगह है जहां पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। Coorg का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 18 डिग्री सेल्सियस है, जो इन जंगलों के लिए बहुत ही ज्यादा परफेक्ट है। Coorg में लगातार बारिश होती है, जो इन जंगलों के लिए बहुत परफेक्ट है, इसलिए एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट यहाँ Coorg में पाए जाते हैं। Coorg हमारा मसालों के लिए भी बहुत ज्यादा फेमस है और कॉफी तो यहाँ पर उगाई ही जाती है। आप Coorg जाओगे ना तो आप जैसे ही Coorg में एंटर करोगे ना, आपको हर तरफ कॉफी की महक आएगी, बड़ी धमाकेदार, बहुत बहुत जबरदस्त जगह है। मैं तो घूम आया हूं, आप भी जाकर घूमो। Evergreen rain forest cover 30% of this district. अब ये जो पूरा जिला है हमारा Coorg, इसका 30% जो जमीन है वहां पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट होते हैं, वहां पर ये जंगल पाए जाते हैं। बाकी 70% में लोग रहते हैं, कॉफी उगाई जाती है, मसाले उगाए जाते हैं, लेकिन 30% इस जिला का एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से कवर्ड है। During the monsoon it pours enough to keep many visitors away. और जब बरसात का मौसम आता है तो यहाँ बारिश भी काफी ठीक ठाक होती है। खास तौर पर बरसात के मौसम में बहुत तगड़ी बारिश होती है, जिससे यहाँ पर जो विजिटर्स होते हैं, जो घूमने वाले लोग होते हैं, वो इन महीनों में नहीं आना चाहते, क्योंकि काफी बारिश है, यहाँ बाढ़ आने का खतरा बहुत ज्यादा होता है। इसलिए टूरिस्टर्स मानसून के सीजन में Coorg घूमने नहीं आते हैं। तुम्हें भी अगर Coorg घूमने जाना है बरसात के मौसम में बिल्कुल मत जाना। The season of joy commences from September and continues till March. The season of joy, season of joy का मतलब कब, वो कौन सा टाइम होता है जिसमें जो विजिटर्स होते हैं वो Coorg घूम सकते हैं? स्टार्ट फ्रॉम सितंबर। कमेंसेस का मतलब होता है स्टार्ट। तो जो खुशियों भरा दिन होता है या जिन दिनों में पर्यटक विजिटर्स Coorg घूम सकते हैं वो कौन सा दिन होता है? सितंबर महीने से लेकर मार्च का महीना, यानी जो हल्की हल्की ठंडी पड़ रही होती है वो समय बहुत परफेक्ट होता है Coorg घूमने के लिए, ठीक है। The weather is perfect, यहाँ का मौसम काफी सुहावना होता है सितंबर और मार्च के बीच में, with some showers thrown in for good measure. और यहाँ पर हल्की फुल्की बारिश भी आपको देखने को मिल जाएगी सितंबर से मार्च के बीच में, जो यहाँ के सुंदरता को चार चांद लगाता है। Thrown in for good measure ये एक फ्रेज है, मैंने देखा है कि किसी भी वीडियो में इस फ्रेज का मीनिंग नहीं बताया गया है। इस फ्रेज का मतलब होता है भाई कि कोई आप किसी चीज का तारीफ कर रहे हो ना, तो अगर आपने लिख दिया thrown in for good measure, मतलब आप उसकी और तारीफ कर रहे हो, ठीक है। तो यहां पर बताया गया ना कि जो Coorg का मौसम होता है वो बहुत ही शानदार होता है और हल्की हल्की बारिश भी होती रहती है, जिससे यहाँ का मौसम और भी शानदार और भी प्यारा हो जाता है। Thrown in for good measure का मतलब और भी प्यारा हो जाता है, यहाँ के मौसम में चार चांद लग जाता है जब बारिश होने लगती है। तो समझ में आया। The air breathes of invigorating coffee, coffee estates and colonial bungalows stand tucked under tree canopies in prime corners. कहा जा रहा है कि भाई the air breathes of invigorating coffee, आप जब Coorg में जाओगे ना तो आपको चारों तरफ तरोताजा कर देने वाली, इनवाइगोरेटिंग का मतलब आपको बिल्कुल रिफ्रेश कर देने वाली जो कॉफी की महक है वो आपके नाक तक जाती है, आप आराम से स्मेल कर सकते हो। Coffee estates and colonial bungalows stand tucked under tree canopies in prime corners. अब भाई जो कॉफी की क्यारियां होती हैं, जो कॉफी की खेत होती हैं जिसमें कॉफी उगाई जाती है, और जो कॉलोनियल बंगलोज हैं, जो घर बनाए गए हैं Coorg में जहां पर लोग रहते हैं, ये दोनों जगह स्टैंड टक्ड, सुरक्षित है। कहां पर सुरक्षित है? पेड़ के कैनोपी के नीचे। कैनोपी क्या होता है देख आप जानते हो, अभी आप पिक्चर देख पा रहे हो, पेड़ देख रहे हो बहुत ज्यादा फैला हुआ है, तो ये जो पेड़ का ये वाला जो हिस्सा होता है इसके नीचे जितनी जगह होती है इसको हम कैनोपी कहते हैं, ठीक है। तो पेड़ के कैनोपी के नीचे कॉलोनियल बंगलोज और कॉफी की क्यारियां एकदम सुरक्षित हैं, वहां पर उनको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करता है इन प्राइम कॉर्नर्स। और ये जो पेड़ है ये कॉलोनियल बंगलोज और कॉफी स्टेट्स के ऊपर, मतलब इनके नीचे कॉफी और कॉलोनियल बंगलोज होते हैं, जस्ट पेड़ के नीचे होते हैं, और ये Coorg के हर अच्छे जगहों पर आपको देखने को मिल जाएंगे। प्राइम कॉर्नर्स मतलब हर बेस्ट जगहों पर Coorg के आपको ऐसा ही कुछ नजारा देखने को मिल जाएगा, जहां पर पेड़ के नीचे बंगलोज हैं, जहां पर पेड़ के नीचे कॉफी की क्यारियां लगाई गई हैं, ठीक है। The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और अरेबिक डिसेंट। कहा गया है कि भाई ये जो खूंखार लोग होते हैं, फियर्सली इंडिपेंडेंट का मतलब ये अपने ताकत पर भरोसा करते हैं, ये किसी दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं रहते, क्योंकि भाई यहाँ के लोग काफी मार्शल आर्ट जानते हैं, जूडो कराटे जानते हैं, तो काफी क्रूएल टाइप के होते हैं, खूंखार टाइप के होते हैं। तो भाई जो ये खूंखार लोग हैं Coorg के, इन्हें देखकर लगता है कि शायद ये किसी ग्रीक देश के हों या किसी अरेबिक, किसी अरब राज्य से आए हों और इंडिया में आकर बस गए हों। अब हमें कैसे पता चला कि भाई यहाँ के लोग ग्रीक होंगे या अरब देशों से होंगे? डिसेंट का मतलब होता है इनके जो बाप दादा रहे होंगे वो शायद ग्रीक या अरब से जरूर आकर भारत में बस गए होंगे। अब ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि देखो यहाँ पर प्रूफ दिया गया है कि as one story goes, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here when return become impractical. अब देखो हमें कैसे पता चलता है कि जो Coorg के लोग हैं वो ग्रीक देश से आए हैं, किस चीज से पता चलता है? क्योंकि आपने अलेक्जेंडर नाम सुना होगा, अलेक्जेंडर the great, ये ग्रीस के राजा थे, ठीक है। तो अलेक्जेंडर ग्रेट ने जब किंग ऑफ पोरस, पोरस के राजा थे, भारत आए थे अलेक्जेंडर और पोरस के राजा से युद्ध करने के लिए। तो भाई जब युद्ध करके ये लोग जा रहे थे ना, तो कुछ टुकड़ी जो अलेक्जेंडर के आर्मी का जो कुछ टुकड़ी थी वो क्या करी, वो साउथ की तरफ चली गई, कर्नाटका की तरफ चली गई। मतलब जो समुद्र का किनारा है ना, किनारे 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 वो साउथ की तरफ चले गए और वहीं कर्नाटका में जाकर बस गए। जब उन्हें लगने लगा कि अब वो घर वापस नहीं जा पाएंगे, when return became impractical, जब अलेक्जेंडर के आर्मी में जो लोग थे उनको लगने लगा कि अब वो घर वापस नहीं जा पाएंगे, तो वो समुद्र के किनारे किनारे जाकर साउथ यानी कर्नाटका में चले गए और वहां पर एक छोटा सा जगह Coorg, वहां पर जाकर सेटल हो गए। These people married amongst the locals and their culture is apparent in the martial traditions, marriage and ritual rites which are distinct from the Hindu mainstream. अब देखो यहां से यहां तक कहा क्या कहा गया है, कहा गया है कि भाई these people married amongst the locals, जो Coorg के लोग होते हैं ना, उन्होंने अपने लोकल लोग, मतलब जैसे ये लोग तो ग्रीस से आए थे, तो इन्होंने क्या किया, जो वहां के लोकल पीपल थे उनसे शादी कर लिया। अब इनका जो कल्चर है, इनकी जो रीति रिवाज है ना, वो साफ साफ झलकती है। किसमें झलकती है? इनके मार्शल ट्रेडिशन में। मतलब यहाँ के लोग काफी जूडो कराटे वाले होते हैं, वीर योद्धा टाइप के होते हैं, ठीक है। एंड यहाँ की शादियों में भी इनका कल्चर तुम्हें देखने को मिल सकता है। यहाँ के जितनी भी रीति रिवाज होते हैं, ठीक है, ये सभी मैरिज यानी शादियां और जो रीति रिवाज वो निभाते हैं, जो मार्शल ट्रेडिशन यानी लोग यहाँ के जूडो कराटे सीखते हैं, तो ये सब देखकर ऐसा लगता है कि ये लोग जरूर ग्रीस देश से आए होंगे, ग्रीक के होंगे, ठीक है। Which are distinct from the Hindu main stream. और ये जो रीति रिवाज अपना मानते हैं, ये जो Coorg के लोग हैं, जो रीति रिवाज ये लोग अपनाते हैं, जो रीति रिवाज ये लोग फॉलो करते हैं, वो हिंदू रीति रिवाज से काफी डिस्टिंक्ट है, काफी अलग है। देखो कर्नाटका जो है ना, ये बड़ा सा राज्य है और कर्नाटका में एक छोटी सी जगह है Coorg, ठीक है। अब Coorg के लोग, इनका रीति रिवाज बिल्कुल अलग है, इनका रीति रिवाज बिल्कुल अलग है। यहाँ पर शादियां बिल्कुल अलग तरीके से होती है, यहाँ के लोग काफी वीर योद्धा होते हैं और इनका जो कल्चर है ना, वो पूरे कर्नाटका, आपको मैं बता दूं कि कर्नाटका में ज्यादातर लोग हिंदू हैं, ठीक है। तो ये जो मेन स्ट्रीम है, जो ज्यादातर लोग हैं वो हिंदू हैं और इनसे काफी अलग ये Coorg जो जिला है कर्नाटका में, यहाँ के लोग, इनका रीति रिवाज हिंदुओं से काफी अलग होता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। तो अब तक तो हमने सीखा कि भाई हमें कैसे पता चला कि वो लोग ग्रीक के हैं, क्योंकि इनकी शादियों में इनका जो रीति रिवाज है वो हिंदू से बिल्कुल अलग है, इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि ये ग्रीक देश से होंगे, ठीक है। अब हमें प्रूफ इस चीज का भी मिलता है कि ये अरब देश से भी हो सकते हैं। कैसे मिलता है?
लर्नर्स, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे 1 करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है अनअकैडमी के कॉम्बैट में। Unacademy Combat है क्या भाई? यहां पर ना Unacademy Combat में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी। इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और 1 करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली Unacademy Combat है क्या? ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास 6 टू क्लास 12 के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में 30 क्वेश्चंस होंगे, 45 से 60 मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास 6 टू 8 वालों के बच्चों के लिए 12 बजे, हर संडे 12 बजे दोपहर को, क्लास 9th and 10th वालों के लिए 11 बजे एंड 11th and 12th वालों के लिए 1 बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा। सो किस चीज का वेट कर रहे हो यार? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी अपने अपने क्लास की। मेरे कोड को यूज करो PREM, ये मेरा कोड है, आप इस कोड को यूज करके फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हो। इवन अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करनी हो 10% डिस्काउंट में, तो आप हमारे इस कोड को यूज कर सकते हो। Go for it.
Apart from that, आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है क्रिसमस ऑफर, जिसमें आप अगर अनअकैडमी के प्लस या आइकॉनिक subscription को लेते हो 12 महीने के लिए तो आपको अगले 4 महीने का subscription बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाता है। ये पर्टिकुलर ऑफर क्लास 6 to 12 वालों के लिए है, तो फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिमिटेड टाइम ऑफर है, लिंक पर क्लिक करो और मेरे कोड PREM का यूज करके इस परचेसिंग को कंप्लीट करो। ये आपको ऑफर ऑटोमेटिकली मेरे कोड को यूज करते ही मिल जाएगा। इसके अलावा आप अगर अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करते हो तो आपको PREM code का यूज करना है, 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। So go for it. The theory of Arab origin draws support from the long black coat with an embroidered waist belt worn by Kodavus. अब देखो यहां पर हमने ग्रीक होने का इनका तो प्रूफ तो दे दिया कि भाई ये कैसे लगते हैं कि ग्रीक देश से आते हैं, क्योंकि ये मार्शल आर्ट सीखे हुए हैं, इनकी शादियां, इनका जो रीति रिवाज है बिल्कुल ग्रीक देश की जैसा है। अब कुछ लोग इसमें से अरब देश के भी लगते हैं, क्यों? क्योंकि ये ना बहुत ही लंबा काला सा कोट पहनते हैं और इस काले से कोट के ऊपर ना कमर पर ये बेल्ट पहनते हैं जो काफी कढ़ाई की गई होती है। आप पिक्चर देख पा रहे होगे, बिल्कुल ऐसा ही पहनावा Coorg के लोग पहनते हैं और ऐसा पहनावा देखकर लगता है कि ये जरूर किसी मुस्लिम देश से आए होंगे, किसी अरब देश से आए होंगे। ठीक है, ये जो लंबा सा काला सा कपड़ा ये लोग पहनते हैं इसको कुपिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुपिया कहा जाता है। It resembles the kufiya worn by the Arabs and the Kurds. और ये जो कपड़े पहनते हैं, जो Coorg के लोग ये कुपिया कपड़े पहनते हैं ना, लंबा कोट, काला कलर का कमरे और कमर पर ये कढ़ाई की गई हुई बेल्ट, ठीक है, तो ये सब कपड़े देखकर ना अरब देशों में लोग कुफिया पहनते हैं। आप अगर सऊदी अरेबिया चले जाओ तो वहां के लोग कुफिया पहनते हैं और ये जो कुफिया ड्रेस है वो कुपिया से बिल्कुल मिलता जुलता है। इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि भाई ये लोग जो Coorg के लोग हैं वो शायद अरब देश से या कुर्द्स, कुर्द्स मतलब ईरान में रहने वाले लोगों को हम कुर्द कहते हैं, ठीक है, तो ये भी एक अरब देश ही है, ईरान, इराक, सऊदी अरेबिया, ठीक है, ये सब क्या है, ये सब अरब देश है, यहाँ पर ज्यादातर लोग मुस्लिम पाए जाते हैं, ठीक है। तो भाई कूपिया पहनते हैं Coorg के लोग और इनका कपड़ा देखकर हमें लगता है कि शायद ये अरब देशों से आए हों, चाहे ये ईरान से आए हों, चाहे ये सऊदी अरेबिया से आए हों, ठीक है, समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं। Coorgi homes have a tradition of hospitality. आप अगर Coorg के किसी भी घर में जाते हो ना तो यहाँ पर रीति रिवाज है कि ये मेहमानों का जो स्वागत होता है बहुत अच्छे से करते हैं। हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है मेहमान नवाजी, ठीक है, तो यहाँ के लोग मेहमान नवाजी बहुत अच्छे से करते हैं, आपका बहुत सम्मान करते हैं, आपका बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं। And they are more than willing to recount numerous tales of valour, Related to their sons and father. और यहाँ के लोग ना बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। मोर देन विलिंग का मतलब क्या होता है? बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। किस लिए? टू रिकाउंट, सुनाने के लिए। क्या सुनाने के लिए? बहुत सारे, न्यूमरस मतलब बहुत सारी कहानियां अपने बहादुरी से रिलेटेड। इनके बेटे, इनके फादर्स, इनके एंसेस्टर्स अगर कुछ बहादुरी भरा काम किए होंगे तो उन कहानियों को सुनाने में ये बहुत तेज हैं, बहुत एक्साइटेड होते हैं ये कहानियां सुनाने के लिए, अपने बेटों के बारे में, अपने फादर्स के बारे में, जिन्होंने कभी पहले कभी ना कभी कुछ ना कुछ बहादुरी का काम किया हो, तो ऐसी कहानियां सुनाना इन्हें काफी पसंद है। The Coorg regiment is one of the most decorated in the Indian army. अब देखो इंडियन आर्मी में अलग अलग तरीके के रेजिमेंट है। रेजिमेंट का मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ सोल्जर्स, ठीक है। तो जैसे इंडियन आर्मी में पंजाब रेजिमेंट है, गोरखा रेजिमेंट है, वैसे ही Coorg रेजिमेंट है। Coorg रेजिमेंट के जो लोग होते हैं ना, बहुत ज्यादा डेकोरेटेड होते हैं, मतलब इनको बहुत ज्यादा अवार्ड्स मिले होते हैं। देखो डेकोरेटेड का यहाँ पर लिखा है ना, having received the maximum number of awards. तो जो Coorg रेजिमेंट के लोग होते हैं ना, काफी बहादुर होते हैं, जिसकी वजह से उनको काफी बहादुरी भरे अवार्ड भी दिए जाते हैं। And the first chief of the Indian army General Cariappa was a Coorgi. और एक और चीज आपको बता दूं कि जो इंडियन आर्मी के पहले चीफ थे उनका नाम था जनरल करियप्पा, वो भी Coorg से ही थे, वो भी Coorg जिले से ही जाकर इंडियन आर्मी में चीफ बने थे। अच्छा, अभी एक जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, अभी कौन है इंडियन आर्मी का चीफ? बताओ बताओ फटाफट बताओ। मनोज मुकुंद नरवाणे। याद रखना, Manoj Mukund Naravane is the current chief of Indian army. और पहला चीफ कौन था? जनरल करियप्पा, और वो कहां से थे? Coorg से थे। Even now Kodavus are the only people in India permitted to carry firearms without a licence. और अगर आज की भी बात करें तो भाई कूर्गी लोग, कोदावुस जिनको हम कूर्गी भी कहते हैं, ठीक है, ये पूरे भारत में केवल इकलौते ऐसे लोग हैं जिनको गोला बारूद ले जाना परमिट है, मतलब ये बिना लाइसेंस के बंदूकें रख सकते हैं। आप अगर अभी बंदूकें रखना चाहते हो तो आपको लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, लेकिन जो Coorg के लोग होते हैं ये पूरे भारत में इकलौते ऐसे लोग हैं जो बिना लाइसेंस के गोला बारूद लेकर चल सकते हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने इन्हें ये परमिशन दी हुई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The river Kaveri obtains its water from the hills and forest of Coorg. और एक यहाँ की बहुत ही फेमस नदी है कावेरी। कावेरी को साउथ का गंगा मैया भी कहा जाता है, साउथ के लोग इसे काफी पवित्र मानते हैं। तो जो कावेरी नदी है ना, वो अपना वाटर मतलब ओरिजिनेट, अब ऑब्टेन्स it water का मतलब स्टार्ट होती है। देखो कोई नदी जो होती है वो कहीं ना कहीं से शुरू होती है, जैसे गंगा गंगोत्री से शुरू होती है, वैसे ही ये जो कावेरी नदी है ना, ये Coorg से शुरू होती है। यहाँ के जो पहाड़ होते हैं, यहाँ के जो जंगल होते हैं, यहाँ से कावेरी नदी में पानी आता है और कावेरी नदी यहीं से ओरिजिनेट होती है, यहीं से शुरू होती है, Mahseer, a large fresh water fish abound in these waters. और इन कावेरी नदी के पानी में ना आपको एक बहुत ही स्पेशल टाइप की मछली मिलेगी जिसको हम महासीर कहते हैं। महासीर एक काफी बड़ी सी फ्रेश वाटर पाए जाने वाली फिश है, मतलब साफ पानी में पाए जाने वाली मछली है, कुछ ऐसी होती है महासीर, आप देख सकते हो, ठीक है। ये कावेरी नदी के पानी में बहुत पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। अबाउंड का मतलब होता है एनफ, मोर देन एनफ, पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं महासीर मछलियां यहाँ पर, ठीक है। आगे देखते हैं, kingfishers dive for their catch. अब जो किंगफिशर पक्षियां होती हैं वो मछलियां पकड़ने के लिए पानी में गोते लगाती हैं। While squirrels and langurs drop partially eaten fruit for the mischief of enjoying the splash and the ripple effect in the clear water. और यहाँ के जो स्क्वायरल्स होते हैं, जो गिलहरियां होती हैं और जो लंगूर होते हैं, लंगूर देखो ना काले चेहरे वाला होता है, हमें किसी को चिढ़ाना होता है तो हम क्या कहते हैं, ओ लंगूर कहाँ जा रहा है, तो वही लंगूर, बंदर का एक जाति होती है ये। तो हमने किंगफिशर के बारे में पढ़ा कि ये जो किंगफिशर पक्षियां होती हैं ये अपना मछलियां कैच करने के लिए पानी में जंप करती हैं यहाँ पर, ठीक है। जो गिलहरियां होती हैं, जो लंगूर होते हैं, वो पार्शियली ईटन फ्रूट, मतलब आधा खाया हुआ फल मजे के लिए, इंजॉय करने के लिए पानी में फेंक देते हैं, जिससे छप छप की आवाज आती है। और ये छप छप की आवाज सुनना इन्हें काफी पसंद है, इसलिए ये आधा फल खाकर आधा पानी में फेंक देते हैं ताकि ये जो आवाज है, स्प्लैश की आवाज है, जो छप से गिरने की आवाज है, उसको सुन सके। एंड the ripple effect, आप देखे होंगे कि किसी पानी में अगर आप कोई चीज डालते हो तो वेव जैसा बन जाता है ना, तो उसको कहते हैं रिपल इफेक्ट। इस चीज का मजा लेने के लिए स्क्वायरल्स और लंगूर्स आधा खाया हुआ फल नदी में डाल देते हैं। Elephants enjoy being bathed and scrubbed in the river by their mahouts. और जो यहाँ पर हाथियां पाई जाती हैं वो काफी मजे करते हैं नहाते टाइम। और इनके जो महावत होते हैं, महावत किसको कहते हैं, जो हाथियों का देखभाल करता है, जो हाथियों को रखता है, उनको हम महावत कहते हैं, ठीक है। तो जो यहाँ के हाथियां होते हैं, इनके महावत जब इन्हें नदियों में ले जाते हैं तो ये काफी इंजॉय करते हैं नदियों में नहाना। और महावत जो इनके शरीर पर स्क्रब करते हैं, रगड़ रगड़ के नहवाते हैं ना, तो ये इनको काफी अच्छा लगता है। ये एलिफेंट्स इन चीजों को काफी इंजॉय करते हैं, काफी मजे लेते हैं इन चीजों के, ठीक है। The most laid back individuals become converts to the life of high energy. अब Coorg में आने के बाद ना जो लेड बैक इंडिविजुअल्स होते हैं, जो आलसी लोग होते हैं, वो कन्वर्ट हो जाते हैं, वो बिल्कुल बदल जाते हैं हाई एनर्जी में। मतलब कितना भी आलसी इंसान हो, वो Coorg में आने के बाद एकदम रिफ्रेश हो जाता है, एकदम एनर्जी से भर जाता है। कैसे? क्योंकि भाई यहाँ पर ऐसे एडवेंचर स्पोर्ट्स है ना जिसको करने के बाद आपको बिल्कुल मजा आ जाएगा। क्या आपने कभी रिवर राफ्टिंग की है? Coorg में होता है रिवर राफ्टिंग। रिवर राफ्टिंग क्या होता है? एक Air filled balloon like boat होता है जिसको नाव कहते हैं, और उसको नदी में डालकर लोग क्या करते हैं, कभी पानी के अंदर कभी पानी के बाहर। रिवर राफ्टिंग कुछ ऐसा होता है, आप देख सकते हो, this is called river rafting. लोग यहाँ पर कैनोइंग भी करना पसंद करते हैं। कैनोइंग एक पतली सी नाव होती है, उस पर एक लोग या ज्यादा से ज्यादा दो लोग बैठकर क्या कर सकते हैं, मछलियां पकड़ सकते हैं और नदी का पूरा चक्कर लगा सकते हैं, घूम सकते हैं। तो राफ्टिंग और कैनोइंग में बस इतना फर्क है कि जो रिवर राफ्टिंग होता है वो बहुत लोगों के साथ होता है और कैनोइंग केवल एक या दो लोग कर सकते हैं, ठीक है। रैपलिंग, रैपलिंग मतलब रस्सी पकड़कर पहाड़ से नीचे उतरना। रॉक क्लाइंबिंग यानी पहाड़ पर चढ़ना, ठीक है, रस्सी पकड़कर पहाड़ पर चढ़ना। And mountain what? And mountain biking. Mountain biking आपने कभी देखी है? माउंटेन बाइकिंग का एक्सपीरियंस लिया है आपने? बिल्कुल, साइकिल जैसी बाइक होती है, उसको पहाड़ों पर चलाते हैं, that is known as mountain biking. तो ये सब यहाँ पर एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं, ये याद रखना यहाँ पर कौन से कौन से एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं। आप देख सकते हो रिवर राफ्टिंग है, कैनोइंग है, रैपलिंग मतलब पहाड़ से रस्सी पकड़कर नीचे उतरना, रॉक क्लाइंबिंग पहाड़ पर चढ़ना, और माउंटेन बाइकिंग यानी यहाँ पर छोटे छोटे पहाड़ होते हैं तो आप साइकिलिंग का मजा बहुत अच्छे से ले सकते हो यहाँ पर। Numerous walking trails in this region are a favourite with trackers. अब यहाँ पर ना न्यूमरस मतलब बहुत सारे वॉकिंग ट्रायल्स हैं। जैसे आपने देखा होगा ना गांव में पगडंडियां बन जाती हैं, लोग जहां से चलना शुरू कर देते हैं तो वो एक रास्ता सा बन जाता है पतला सा। तो यहाँ पर Coorg में आने के बाद आपको बहुत सारे वॉकिंग ट्रेल्स दिखेंगे, पतले पतले रास्ते दिखेंगे, जो कि बहुत ज्यादा फेवरेट है ट्रैकर्स के पास। ट्रैकर्स किसे कहते हैं? जो लोग पैदल चलते हैं, एक डंडा लिए रहते हैं और पहाड़ों पर और खुले जगहों पर वो पैदल चलना पसंद करते हैं, तो उनको ट्रैकर्स कहते हैं। तो ट्रैकर्स की फेवरेट जगह है Coorg, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे पतली पतली पगडंडियां मिल जाएंगी जो आपको बहुत अच्छा नजारा देखने को देती हैं। Bird, bees and butterflies are there to give you company. यहाँ पर आपको बर्ड्स, बहुत ही अलग अलग तरीके की पक्षियां, मधुमक्खियां और बटरफ्लाईज आपका साथ देती हैं जब आप ट्रैकिंग करते हो। तो जब आप पैदल चलते हो, यहाँ का खूबसूरत नजारा देखते हो, तो आपको अलग अलग रंग के पक्षियां, मधुमक्खियां और तितलियां देखने को मिल जाएंगी। मकास, मकास किसे कहते हैं? ये बंदर की एक जाति होती है, आप देख रहे हो, इसको ही मकास कहते हैं। मालाबार स्क्वायरल्स, मालाबार स्क्वायरल्स हमारे स्क्वायरल्स की तरह नहीं होते हैं, हमारे गिलहरियों की तरह नहीं होते हैं, वो ज्यादातर काले कलर के होते हैं, आप देख रहे हो, these are called Malabar squirrels. Langur, langur तो जानते ही हो, ठीक है। स्लेंडर लोरिस, स्लेंडर लोरिस आप देख रहे हो, इतनी बड़ी बड़ी आंखें होती हैं और बहुत पतला होता है, इसलिए इसका नाम स्लेंडर लोरिस है। तो ऐसे जानवर यहां पर आपको देखने को मिल सकते हैं। Keep a watchful eye from the tree canopy. ये जितने भी जानवर हैं, चाहे वो मकाइज हो गया, ये भी एक तरीके का बंदर है, मालाबार स्क्वायरल हो गया, ये भी एक तरीके का पेड़ पर रहने वाला जानवर है, लंगूर भी पेड़ पर रहता है, स्लेंडर लोरिस ये भी पेड़ पर रहते हैं। तो ये कुछ ऐसे जानवर हैं, जब आप ट्रैकिंग कर रहे हो, जब आप पैदल चल रहे हो, तो शायद हो सकता है कि पेड़ में से ये तुम्हारे ऊपर नजर रख रही हो कि तुम कहीं इनको नुकसान ना पहुंचा दो, ठीक है। तो ये सब जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं, मकाइज, मालाबार स्क्वायरल, लंगूर और स्लेंडर लोरिस, जो कि पेड़ पर पाए जाते हैं। और ये लगातार जानवर, तुम्हें पता चले या ना चले, ये जानवर तुम्हें देखते रहते हैं, ठीक है, अगर तुम Coorg में जाते हो तो। और यहाँ पर इसने बता दिया कि तुम्हें कौन कौन से पक्षियों से, कौन कौन से जानवरों से डरना नहीं चाहिए। अब किससे डरना चाहिए? I do however prefer to step aside for wild animals. और मेरा मानना है मैं प्रीफर करूंगा, मैं पसंद करूंगा, क्या चीज पसंद करूंगा? अगर मैं जंगली हाथी देखूं ना तो मैं उनसे बगल होना या मैं उनसे दूर जाना पसंद करूंगा, क्योंकि ये सनकी होते हैं। ये जो हाथी होते हैं Coorg में, जो जंगली हाथी पाए जाते हैं, उनका कोई भरोसा नहीं कब उठाकर तुमको फेंक दें और तुम निपट जाओ, ठीक है। तो इसलिए आप हाथियों से दूर रहें। अगर आपको जानवरों का मजा ही लेना है तो आप पक्षियों से ले, मधुमक्खियों से ले, बटरफ्लाईज से ले, मकाइज, मालाबार स्क्वायरल, लंगूर, स्लैंडर लोरिस, ये सब जानवर है जो तुम्हारे दोस्त बन सकते हैं, जो दोस्तों की तरह रहते हैं। बिल्कुल जंगली जानवर से, जंगली हाथियों से दोस्ती करने की कोई जरूरत नहीं है, आप इनसे बिल्कुल दूर रहें। The climb to the Brahmagiri hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. अब यहाँ पर कहा गया है कि अगर आप ब्रह्मगिरी पहाड़ जो कि Coorg में है, कर्नाटक में है, आप जब इस पहाड़ को चढ़ रहे होगे ना, तो आप जब नीचे देखोगे तो आपको पैनारोमिक व्यू दिखेगा। पैनारोमिक मतलब बहुत ही फैला हुआ, ठीक है, बहुत ही ज्यादा। आप देख रहे हो पैनारोमिक व्यू का मतलब क्या होता है? आपके कैमरे में एक पैनारोमा का ऑप्शन होता है। पैनारोमा मतलब वाइड एंगल होता है, कितना ज्यादा नजारा आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ब्रह्मगिरी हिल्स पर जैसे आप चढ़ोगे तो आपको बहुत फैला हुआ धुंध से भरा, मिस्टी का मतलब हल्का हल्का पहाड़ों में धुंध होती है ना, एक पहाड़ दूसरे पहाड़ पे नहीं दिखता है। अगर आप एक पहाड़ पर हो तो आपको दूसरा पहाड़ नहीं दिखता है क्योंकि कोहरा टाइप का पड़ा रहता है, ठीक है। तो जब आप ब्रह्मगिरी पहाड़ों पर चढ़ रहे होते हो ना, तो आपको बहुत ही शानदार नजारा, बहुत ही फैला हुआ नजारा दिखने को मिलता है। किस चीज का? Landscape of Coorg. Coorg का जो पहाड़ है, जो जमीन है, इन सबको देखना वहां पर बहुत ही मजे की बात है, ठीक है। A walk across the rope bridge leads to the 64 acre island of Nisargadhama. अब यहां पर कहा जा रहा है कि भाई आप अगर चलते चलते निसर्गधामा में जाना चाहते हो, निसर्गधामा क्या है? ये एक आइलैंड तरीके का है। आइलैंड इसे क्यों कहा जाता है? ये एक्चुअल में आइलैंड नहीं है, क्योंकि यहां पर जाने का केवल एक ही रास्ता है, रोप ब्रिज, रस्सी का ब्रिज बनाया गया है। आप इसी से चलकर 64 एकड़ में फैला हुआ ये जो आइलैंड है निसर्गधामा, यहां तक पहुंच सकते हो, ठीक है। इसको आइलैंड क्यों कहा जाता है? क्योंकि भाई यहां पर जाने का केवल एक ही रास्ता है और वो है जो रस्सी का ब्रिज बना है, केवल उसी रास्ते से आप जाकर निसर्गधामा जा सकते हो। निसर्गधामा आइलैंड तो नहीं है लेकिन वहां के लोग इसे आइलैंड कहते हैं क्योंकि यहाँ पर जाने का केवल एक ही रास्ता है, ये रस्सी वाला जो ब्रिज है, ठीक है। Running into Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. अब कहा जा रहा है कि रनिंग इनटू बुद्धिस्ट मॉन्क्स, अब अगर आप यहाँ Coorg गए हो तो आपको बुद्धिस्ट मॉन्क्स मतलब जो बुद्ध भगवान के जो बुद्ध लोगों की पूजा करते हैं, जो बुद्ध भगवान की पूजा करते हैं, उनसे आप मिल सकते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंडिया लार्जेस्ट तिब्बतन सेटलमेंट है। तिब्बतन सेटलमेंट मतलब जैसे अभी सारनाथ आप जाओ ना, तो सारनाथ भी एक तरीके का तिब्बतन सेटलमेंट है। सारनाथ बनारस में पड़ता है। ये एक तरीके का तिब्बतन सेटलमेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर मंदिर तिब्बती मंदिर है, यहाँ पर ज्यादातर लोग तिब्बत से आए हुए हैं। ऐसे ही आप जब Coorg जाते हो ना, तो यहाँ भी आपको बुद्धिस्ट मॉन्क्स दिखते हैं, बुद्ध भगवान की पूजा करने वाले जो सन्यासी होते हैं वो दिखते हैं, ठीक है। और ये कौन सी जगह है जहां पर बुद्धिस्ट मॉन्क्स दिखते हैं आपको? बाइलकुप्पी। बाइलकुप्पी ये Coorg में एक जगह है। अगर आप बाइलकुप्पी जाते हो और वहां पर बुद्धिस्ट मॉन्क से मिलते हो तो ये आपके लिए एक बोनस है, ये आपके लिए एक और अपनी जर्नी में मजा ऐड करने का तरीका है, ठीक है। The monks in red ochre and yellow robes, जो यहाँ के सन्यासी होते हैं, जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स होते हैं, वो लाल कपड़े, कभी कभी कुछ भगवा कलर के कपड़े या पीले कलर के कपड़े, रोब्स का मतलब होता है कपड़े, पहने होते हैं। Are amongst the many surprises that wait to be discovered by visitors. अब जब कभी भी आप बाइलकुप्पे जाते हो ना, तो आप यहाँ के सन्यासियों से जरूर मिले क्योंकि ये तुमको सरप्राइज कर देंगे। यहाँ पर बहुत कम लोग जाते हैं, ऐसे लोग जो मन की शांति चाहते हैं और इंडिया का जो हार्ट है, इंडिया का जो सोल है, इंडिया का जो इनक्रेडिबल ब्यूटी है उसको देखना चाहते हैं Coorg में, तो वो बाइलकुप्पे जरूर जाएं क्योंकि बाइलकुप्पे में तिब्बतन सेटलमेंट है, तिब्बत से आए लोग हैं, तिब्बत से आए मॉन्क्स हैं, ठीक है, जो तुम्हें लाल कपड़े और भगवा कपड़े और पीले कपड़ों में दिख जाएंगे। और ये Coorg में सरप्राइजेस का काम करते हैं, मतलब आप इन्हें देखोगे तो आप एकदम सरप्राइज हो जाओगे। क्यों? क्योंकि wait to be discovered by visitors, क्योंकि ये जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स होते हैं ना, ये जो यहाँ पर घूमने आते हैं, इनके लिए ये काफी खुले होते हैं, आप ऐसे कह सकते हो इनसे काफी फ्रेंडली रहते हैं। तो this is all about this chapter Coorg. Hope you have loved this chapter. आपको ये पूरा चैप्टर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। मिलते हैं इस चैप्टर के थर्ड पार्ट के साथ जल्दी, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।